Hello my all YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने पूरे परिवार के साथ बहुत खुश होंगे। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल cutefamily में।
तो चलिए जल्दी जल्दी
जल्दी से शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। और ब्लॉग आज बहुत ज़्यादा लेट है, बहुत बहुत ज़्यादा लेट है। और ये लेट क्यों हुआ ये मैं आप सबको आगे बताऊंगी, वीडियो में पूरा बने रहिएगा। आज बहुत ज़्यादा बड़ा मैंने ब्लॉग नहीं बनाया है, फिर भी जितना है आप लोग प्लीज़ एंजॉय करिएगा। और अगर ब्लॉग में से कोई भी बातें, कोई भी चीज़ आप लोगों को अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले। तो अभी देखिए लगभग ना अभी बज रहा है ग्यारह, सवा ग्यारह का टाइम हो रहा है और मैं अभी बाहर कपड़े डालने आई हूँ। मैंने आधा कपड़ा तो सुबह लगभग साढ़े सात बजे ही धो दिए थे और आधे कपड़े मैं अभी धो रही हूँ ग्यारह सवा ग्यारह बजे। समझ सकते हैं कि आधा उस समय आधा इस समय क्यों आप लोग सोच रहे होंगे। तो ऐसा हुआ था ना कि मैं तो उठ ही गई थी पाँच बजे, अब तो कंटिन्यू मेरा चल रहा है कि पाँच बजे उठ जा रही हूँ। तो आज मैंने सोचा था कि कपड़े पहले धो दूँगी, क्योंकि टंकी में पानी मेरे गंदे थे जो कि मुझे हटाने थे खाली करके, और टंकी साफ़ करना था ताकि साफ़ पानी उसमें मैं भर सकूं। तो इसलिए मैंने सोचा था कि जो पानी है उससे मैं कपड़े धो दूँगी तो क्या होगा कि पानी जब चलेगा और टंकी साफ़ कर दूँगी तो पानी जब चलेगा तो आज पानी भर लूँगी। आज फ्राइडे का ये ब्लॉग है तो फिर सैटरडे ही पानी आएगा, संडे को पानी नहीं आता। तो इसीलिए मैं ना कपड़े गोद करके और धोने लगी थी। साढ़े सात बजे के ही लगभग मैंने चाय वगैरह बनाकर पी लिया था, बर्तन धो लिया था, झाड़ू कर लिया था, उसके बाद चली गई थी कपड़े धोने। लेकिन आधा कपड़ा धोया वैसे ही पानी टंकी का ख़त्म हो गया, तो आधा मेरा कपड़ा वैसे ही रखा रह गया, सारा पानी मतलब ख़त्म हो चुका था। तो बाकी उसके बाद काम सारा स्टॉप पड़ गया जब तक कि पानी ना चले। तो बार बार जाके मैं पानी चेक कर रही थी, लेकिन अचानक से फिर क्या हुआ ना कि मैं एक घंटे के लिए मतलब वीडियो यहाँ पे मैं ना अपलोड करना था, तो वॉइस ओवर करने के लिए मैं इधर आ गई और मेरे ध्यान से ही निकल गया, जिस वजह से पानी तो खुल चुका था, मतलब चल रहा था पानी, लेकिन ना मैं टंकी साफ़ कर पाई और ना ही मैं टंकी भर पाई। तो अचानक से मुझे जब पता चला तो मैं गई फटाफट से टंकी साफ़ करने, उसके बाद फिर पानी भरा तो आधा टंकी भी पानी नहीं भर पाया था। इस वजह से लेट ना आज मुझे ब्लॉग शूट भी कर रही हूँ मैं, और काम भी बहुत लेट शुरू हुआ है इसी वजह से। इसीलिए मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि ब्लॉग का जो भी काम रहता है ना, एडिटिंग वगैरह या फिर वॉइस ओवर करना, वो मैं एक दिन पहले ही करके रखूँ शाम को, ताकि मुझे सुबह के कामों में कोई भी मतलब डिस्टर्ब ना हो मुझे। लेकिन कभी-कभी होता है कि कुहू के वजह से या फिर कोई और काम आ जाता है तो मैं नहीं कर पाती। तो फिर मैं सुबह में नाश्ता वगैरह बनाने के बाद, खाने के बाद मैं यही काम करती हूँ और वीडियो अपलोड करने के बाद मैं फिर काम में लगती हूँ। तो इस वजह से आज मुझे लेट हो गया और काफ़ी लेट हो गया है, जिसकी वजह से अब मुझे सारे काम इतने जल्दी जल्दी करने पड़ रहे हैं कि मैं क्या बताऊँ। बहुत ज़्यादा क्लीन भी नहीं कर रही हूँ आज कुछ, क्योंकि आज फ्राइडे है और कल तो लगभग सब चीज़ अच्छे से कर लिया था, तो एक दिन नहीं भी करूँगी तो चलेगा। यही होता है ना रोज़ की सफाई में, अगर हम रोज़ करते हैं साफ़ सुथरा घर तो एक आध दिन कभी इमरजेंसी हो जाए और छूट भी जाए तो कोई बात नहीं, नॉ-, मतलब नॉर्मल ही रहता, अच्छा रहता है, घर बिल्कुल गंदा नहीं रहता। झाड़ू वाड़ू इधर कर लिया है मैंने, थोड़ा सा बिस्तर को हटा के साफ़ किया है क्योंकि कुहू ने बिस्तर बहुत ज़्यादा गंदा किया था। बिस्किट वगैरह खाती है, खाना थोड़ा बहुत भी कुछ खाती है ना, पूरा बिस्तर को गंदा कर देती है, इसीलिए थोड़ा सा बिस्तर को, बेड जो है उसको हटा करके साफ़ किया है, झाड़ू कर लिया और इधर फिर पोछा अभी लगा रही हूँ। पोछा लगाने के बाद अभी कुहू को नहलाऊंगी और खाना भी बनाना बाकी है अभी। और आज मेरे हस्बैंड का ऑफिस में कुछ काम है, बाहर से मतलब आए हैं कुछ चेकिंग के लिए, तो उनको थोड़ा लेट होगा, उन्होंने कॉल करके बोला था। तो इससे थोड़ा सा राहत है कि चलो अगर खाना मैं दो बजे तक भी बनाऊंगी तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यही था कि दो बजे तक हो जाना चाहिए क्योंकि वो आएंगे तो फिर आज जाना भी थोड़ा जल्दी होगा, क्योंकि ऐसा होता है ना कि सिर्फ ऑफिस का लोग हो तो दस पाँच मिनट कम हो या ज़्यादा हो तो चल जाता है, लेकिन कोई बाहर से आए तो टाइम का बिल्कुल ध्यान रखना पड़ता है। और कल उनको निकलना है एग्ज़ाम के लिए, घर जाएंगे, मतलब हमारे शहर में ही, शहर में नहीं मतलब हमारे राज्य रांची में उनका एग्ज़ाम का सेंटर पड़ा है। तो अभी तो कोई फाइनल नहीं है, अभी ऐसा चल रहा है कि शायद ये पोस्टपोन भी हो जाए रिजे ये एग्ज़ाम, लेकिन अभी कह कह नहीं सकते कुछ भी। संडे को एग्ज़ाम है, सैटरडे को उनको निकलना है और ये ब्लॉग फ्राइडे का आप लोग समझ सकते हैं। इतना कुछ अभी चल रहा है ना इस एग्ज़ाम को लेके, समझ नहीं आ रहा है कि क्या सरकार कर रही है। जो बच्चे समझिए कि दूर हैं, जिनको आने में एक से दो दिन या तीन दिन लगेंगे, वो लोग का क्या हाल होगा, इतना पैसा खर्च करके जाएंगे भी और एग्ज़ाम कहीं अगर कैंसिल हो गया तो क्या हाल होगा उनका। बस वही चीज़ में हम लोग भी थोड़ा सा मतलब टेंशन में है, क्योंकि हम फ़्लाइट से जाना है, हस्बैंड को मेरे फ़्लाइट से आना है, तो पैसे तो बहुत ज़्यादा खर्च होंगे, साथ में थकान होगी सो होगी ही, और बहुत ज़्यादा हम लोग अभी डिस्टर्ब चल रहे हैं कि पता नहीं क्या होता है, क्योंकि फ़्लाइट भी बुक कर लिया है हम लोगों ने और एक बार पहले भी आने टाइम हम लोग फ़्लाइट को को मिस कर दिए थे, तो उस समय भी हमारा बहुत मतलब ज़्यादा ही नुकसान गया था। इस वजह से इस बार भी वही सब सोच रहा, पता नहीं क्या होगा, देखते हैं। फ़िलहाल यहाँ पर ना मैं ना कुहू को नहला दी थी पोछा वोछा लगाने के बाद, और निक्कू और कुहू दोनों साथ में ही खेल रहे हैं बहुत टाइम से, तो बच्चों ने बहुत ज़्यादा परेशान करा है मुझे आज।
और चिड़चिड़ सा थोड़ा सा मन हो गया है। और बच्चे साथ में रहते हैं ना तो यही हो जाता है, क्या करूं। और मतलब बच्चे हो तो शरारती तो करते हैं, बदमाशी बदमाशी तो बच्चे का रहता ही है, लेकिन फिर भी क्या होता है ना कि कभी कभी कुछ आ, मतलब माइंड अगर कुछ काम हम कर रहे हैं और बच्चे कुछ इधर उधर कर दे। आज पता है कुहू ने क्या किया है, कहीं से ख़राब बल्ब उठा कर ले आई थी, बाहर में ही अधिकतर इन लोगों का खेलना होता है, तो कहीं से बल्ब उठा कर के ले आई थी और फिर क्या किया कि उसको तोड़ दिया गिरा करके, पूरा कांच फैला लिया था और खुद से उठाने भी जा रही थी। वो तो अच्छा हुआ कि मैं किचन में आई थी अभी, तो मैंने बस इसी टाइम की बात है, अभी मैंने सुन लिया कि नहीं वो कुछ टूटा है, ऐसा शीशे का आवाज़ आया तो मैं जाकर देखी तो जाकर सारा साफ करके आई हूँ। और उसके बाद ना मैं चली गई थी नहाने, मैंने इधर दाल चढ़ा दिया था, भुजिया भी मैं बना दी थी, पोछा लगाने के टाइम ही मैंने इधर भुजिया भी छौंक रखा था। इससे क्या होता है ना कि इधर खाना भी मेरा बनते रहता है और कभी कभार लेट हो जाता है तो तो मैं इधर खाना भी चढ़ाती हूँ, उधर पोछा बर्तन या झाड़ू ये सब जो भी करना रहता है वो करते रहती हूँ। तो मैं अगर लेट हो जाए तो कामों को इसी तरह से मैनेज करती हूँ, तब जाकर ना मेरे काम जो है वो टाइम पे होते हैं। तो बस यहाँ पे लगभग अभी ना बज रहे थे एक, और दाल मैंने बना लिया है, भुजिया भी बन गया है। बस अभी फटाफट से कुकर को खाली करके और इधर चढ़ा दूँगी अभी चावल, और अभी बनाना है मुझे रायता और अपने लिए रोटी, बस इतना ही कुछ बनाना है। तो रायते की तैयारी करूँगी। लौकी जो मेरे हस्बैंड लाए थे वो तो अच्छा खासा था, तो मेरा मन कर रहा था कि रायता बना लूँ, क्योंकि बहुत कम ही यहाँ पे लौकी अच्छा मिलता है बिना बीज वाले, तो इसीलिए मैंने सोचा कि नहीं आज रायता बना ही लेती हूँ। तो बस अभी मैंने चावल तो चढ़ा दिया, अब कद्दू को कद्दूकस कर मतलब लौकी को कद्दूकस कर लेते हैं, उसके बाद आगे का तैयारी करते हैं। और आप लोग अभी लौकी का रायता खा रहे हैं नहीं, क्योंकि मुझे तो सर्दी हो रही है थोड़ी थोड़ी। कल तो मैंने धनिया पत्ता का चटनी भी खा लिया, उसके बाद आज लौकी का रायता, और मतलब अंदर से ना सर्दी वाला फीलिंग आ रहा है मुझे। और इतने ही टाइम में मेरे हस्बैंड आ चुके थे, तो आते आते ही किचन में आए और फिर मेरे सेहत उनका रहता ही है कि ऑफिस से आने के बाद ढेर सारी बातें होती हैं, ऑफिस में क्या हुआ, किसने क्या किया, कैसे कैसे, ये सब छोटी मोटी बातें हैं जो वो मेरे साथ शेयर करते हैं। मुझे अच्छा लगता है कि चलो कम से कम इतना तो है कि उनको ऐसा लगता तो है कि मुझे बताना चाहिए। तो ऐसा होना भी चाहिए हस्बैंड वाइफ के बीच, छोटी मोटी जो भी बातें हों, जो मेरे साथ हो जो उनके साथ हो, एक दूसरे से शेयर करने से क्या होता है ना, मन भी हल्का लगता है और अच्छा भी लगता है। तो बस यहाँ पर मैंने ना लौकी को छील लिया और अब कद्दूकस कर ले रही हूँ। मैंने उनको बोला, जब भी उनका ये होता है ना कि जब भी आते हैं मुझसे, मैं कैमरा ऑन रहता है और बातें करते हैं, कैमरे के सामने ही आकर खड़े हो जाते हैं और फिर मुझे बोलना पड़ता है कि सामने कैमरा ऑन है, आप साइड हो जाइए। तब फिर वो बोलते हैं अरे तुम्हारा तो ये एनी टाइम चलते रहता है, फिर बोल के चले जाते हैं। तो ऐसा नहीं है, बुरा नहीं लगता, लेकिन थोड़ा सा मतलब मुझे चिढ़ाते हैं, पर कोई नहीं, चलता है ये सब।
तो बस यहाँ पर अब मैं ना रायते को उधर उबाल ली थी, आ, मतलब लौकी को, तो फिर मैं उबाल करके उधर ठंडा होने के लिए रखी हूँ। और ये बना रही हूँ मैं रागी का आटे का रोटी। तो लंच में जब भी रोटी बनाना रहता है ना तो या तो गेहूं के बना लेती हूँ या रागी वाले, जल्दी से बन जाते हैं, वरना तो पोहे और ये और कुछ बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि रोटी ही खाऊं और रोटी ही सही भी है। अभी के टाइम में थोड़ा सा तो भारी खाना चलता है। सुबह से काफ़ी भूख लगी हुई थी आज आज भी मुझे सुबह में बहुत तेज़ भूख लग गया था। जब मैं एक्सरसाइज करके उठी ना तो मुझे बहुत तेज़ भूख लगी हुई थी, ऐसा लग रहा था कुछ खा लूँ कुछ खा लूँ। फिर मैंने पानी पिया, तो पानी आज सुबह ही मैंने दो गिलास पिए। ऐसे तो एक गिलास पीती हूँ लेकिन आज मैंने दो गिलास पिए। तो अभी बना रही हूँ मैं खाना और आज मेरा लंच में था यही रागी वाला रोटी और मैंने रायता बनाया था, सो था, दाल था, थोड़ी सी आलू गोभी की भुजिया थी तो वो भी मैंने ली थी। तो बस इतना ही सब कुछ था। आज सैलड वगैरह कुछ भी नहीं लिया क्योंकि रायता है तो काफ़ी है। और फटाफट से अभी मैं बना ले रही हूँ रायता। सुबह मैंने ब्रेकफास्ट में बनाया था पोहे, तो वो तो काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, तो मैंने बस एक ही कटोरी खाया। क्या कर सकते हैं, मन तो बहुत करता है कि खाऊं ज़्यादा, लेकिन अभी खा ही नहीं सकते। तो बस इसीलिए ऐसा नहीं है सारी चीज़ें तो मैं खा ही रही हूँ, बस क्वांटिटी थोड़ा कम रखा है मैंने खाने का। तेल वगैरह भी थोड़ा बहुत तो खा ही रही हूँ, ऐसा नहीं कि कम्प्लीटली डाइट पे हूँ, ऐसा नहीं है। थोड़ा बहुत सब चीज़ मेरा चल रहा है, बस मैंने कंटिन्यू चावल को छोड़ दिया है और मसाले वाली चीज़ें कम खा रही हूँ, बस इतना ही है। बाकी सारा चीज़ नॉर्मल है, जैसे खाती हूँ वैसे ही। आलू थोड़ा और कम कर दिया है। तो बस यहाँ रायता बन कर के रेडी हो गया है। आज तड़का नहीं लगाऊंगी रायते में क्योंकि ऐसे ही बहुत टेस्टी लग रहा था। मैंने थोड़ा सा चख करके देख लिया था, तो हस्बैंड को बोला कि दूँ, तो उन्होंने बोला कि नहीं रहने दो, शाम के आके आ जाऊँगा जब तब खाऊंगा। तो बस मैं अभी अपना खाना निकाल रही हूँ यहाँ पे और अभी चलूँगी मैं करने अपना लंच। और आप सभी को बोलूँगी यहीं पे बाय बाय, क्योंकि ना अभी और भी बहुत सारे काम है तो जल्दी जल्दी से निपटाने हैं। ब्लॉग के साथ में काम करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.